हलो दोस्तों मैं परशान आप सभी का अपने यूटूब चैनल एक वीडिटी टू कम्मूनिटी में स्वागत करता हूँ तो आज मैं आपको इस वीडियो में लाइब मार्केट में बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप double bottom pattern के basis पे अपना trading strategy setup कर सकते हैं या फिर जो हमारा strong support level का development होता उसके basis पे कैसे हम अपना एक trading strategy setup कर सकते हैं तो यहाँ पे हम bank nifty के चार्ट पे आ गए और अभी market open हुए लगबग आपका एक घंटे के करीब हो गया है और यहाँ पे अगर हम इस चार्ट को देखें तो देख सकते हैं एक लोग का formation आपका यहाँ पे हुआ है और दूसरा लोग का formation आपका यहाँ पे हुआ है और दोनों लोग लगबग आपका एक ही level करीब है तो यहां पे दोनों लोग को जवाइन करते हुए, अगर हम एक line draw करें, इस तरीके से हमारा एक काफी strong, यहां पे support line draw होता हुआ, दिख जाएगा, यह strong support level बन जाएगा, और यह जो level है, यह हमारा 39,200 का level है, तो 39,200 का level, यहां पे हमारा strong support level बन चुका है, और यहां पे अगर ह आपका दूसरा बॉटम यह नहीं यहां पर हमें क्लियर कट डबल बॉटम पैटर्न का हमें फॉर्मेशन देखने को मिला है लगबग आपका एक घंटे बाद बैंक निफ्टी में और इसी के विशिस पर यहां पर अपना ट्वेडिंग स्ट्रेटिस सेट अप करने जा रहे है क्योंकि मार्केट यहां पर आपका काफी ऊपर अपन हुआ है और यहां से आपका नीचे साइट की तरफ जा रहा है तो सबसे पहला ट्वेडिंग सेटप क्या होगा कि अगर आपका यह स्ट्रॉंग जो सपोर्ट डेबल अप हुआ है 39,200 लेवल पे अगर इसको ब्रेक करक यहां पर नीचे साइट की तरफ जाता है तो यहां पर हम क्या करेंगे सेल साइट की तरफ पोजिशन इनिशियेट करेंगे और जो हमारा यहां पर टारगेट प्राइस होगा यहां पर हमारा टारगेट प्राइस हो जाएगा और यहां पर हम एसल की बात करें तो एसल जो हम हमें यहां पर रखना परेगा वो होगा आपका 39,300 के करीब यह नी जो एसल होगा हमारा 100 पॉइंट का होगा और टागेट वैस यहां पर हमारा 200 पॉइंट का होगा यह विस्क रिवाड काफी हो तक हमारे फेवर में है तो हम यह ट्वेट भी ले सकते हैं अगर 39,200 के नीचे आया तो लेकिन अगर बाइचांस यहां से 39,200 के नीचे नहीं आया और यहां से अपसाइड मूब दिखाया तो हमें क्या करना होगा क्योंकि हमें पता नहीं है कि तो यहां पर अगर यहां से घ्वीन केंडल बनना स्टार्ट हो गया तो हम बाइचांस की तरफ जाएंगे लेकिन हम वेट करेंगे कोई एक क्रूशल लेवल ब्रेक होनेगा क्योंकि सेंटिमेंट निगेटिव है और जब तक क्रूशल लेवल ब्रेक नहीं होगा तब तक से यहां पर हमारा SL होगा और बात करें तो 29,500 यह हमारा डाजर्ट प्रेस हो जायगा तो यहां पर भी हमारा 200 प्रेस है और 100 प्रेस है तो अब यहां मैंसे जो भी कुछ होगा पहले अगर 39,300 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो हम बाइसारी के तरफ ट्वेट जो risk reward है, वो काफी हद तक हमारे favor में है, तो इस तरह का trade setup हमें किसके basis मिला है, हमें इस तरह का trade setup मिला है, वो आपका double bottom pattern के basis पर मिला है, यहाँ पर देख सकते हैं, double bottom का formation हुआ है, उसके basis पर यहाँ पर हमें इस तरह का trade setup मिला है, और जब भी आपका double bottom का formation होता है, तो एक strong support डबलब होता है और उसके वेसिस पे हम डाउनसाइड या अपसाइड किसी भी तरफ हम ट्वेट ले सकते हैं और काफी सटीक ट्वेट यहां पर हमारा बनता हुआ देखा है तो यहां पर आपसे मैं थोई देर बाद मिलता हूं जब आइदर यह 39,200 के लेवल को ब्रेक करके न यहां पर आपका 12 वजे करीब यहां पर हम चार्ट पर वापस से क्यों आए यहां पर एक चीज मैं क्लियर कर देना चाहूंगा देख सकते हैं हमारा जो एसल था वह कहां पर था 39,200 करीब था और हमने जो बाइंग पोजिशन इनिशियेट किया था जस 39,300 के ऊपर निकलते यहां पर बोल सकते हैं कि 39,325 के करीब यहां पर हमने अपना बाइप पोजिशन इनिशियेट किया था एक्चुली हम इसे नीचे ही गड़ते लेकिन हमने एक यह लेवल ले लिया है अब उसके बाद क्या हुआ यहां पर देखें प्रैस आपका थुरा सा उपर गया 39,400 करी गया है अब यहां पर क्या होगा यह नीचे गिरते हुए आया जो और हमारा एसल था जहां पर उसके करीब आ गया है अब जैसे इसके करीब आया होगा लोगों में यहां पर फियर जैन्वेट हो गया होगा और बहुत साए लोग यहां पर ड़के मार्केट से एक्जित भी क से निकल जाए लेकिन वो जल्दबाजी आपको नहीं करना क्योंकि आपने यहां पर सारा calculations करके stop loss लगाया था upside और downside दोनों तरफ का trade यहां पर हमने तयार किया था अगर मेरा यहां पर SL हिट होता है तो होने दीजे हम next trade से हम अपना profit निगाल सकते हैं या फिर उसको हम recover कर सकते हैं लेकिन इस trade में हम कोई changes नहीं करेंगे और यहां पर जो भी लोग डर गया होंगे वो market से बाहर निकल गया होंगे और उसके बाद देखिए वापस से market आपका ऊपर जाना start कर दिया यह नहीं हमारा buying price की करी वापस से market आ गया है तो हमें यहां पर डरने की ज़रुत नहीं है अगर SL hit होता है तो हम यहां पर होने देंगे नहीं तो target price होता है तो हम उसको भी होने देंगे हम यहां पर कोई जल्दवाजी नहीं करने वाले target price के आसपास हम थोड़ा पहले profit book कर सकते हैं लेकिन SL के turns में हम वह ऐसा नहीं करेंगे SL हम अपना strict रखेंगे और हम इसमें कोई changes करने वाले नहीं है इसलिए इस तरह का situation आपको जब भी आगे कभी भी देखने को मिले तो यहां पर आपको डरने की जरूरत नहीं है आपने अपना stop loss well calculated रखा है तो उसमें कोई changes करने की जरूरत नहीं है यहां पर आपसे वापस से थोई देर बाद मिलते हैं जब आइदर यह मेरे SL यहनी 39,200 के level को hit कर दे या फिर जो हमारा target price है 39,500 उसको hit कर दे दोनों में से कोई एक level को hit करेगा तब मैं आपसे यहां पर मिलता हूँ तो यहां पर हम वापस से चार्ट पर आए और टाइम हो रहा लगभग आपका एक बज़ के 30 मिएट के करीब अब यहां पर देखिए जो हमारा target price था 39,500 उसको इसने hit कर दे यहनी यहां पर हमारा target price हीट हो गया और यहां पर हम लगभग 175 point का profit आसानी से book कर लिए और अगर आप यहां पर options में trade करते हैं और अगर आप at the money 39,300 के call options को भी buying करते हैं तो अभी यहां पर आपको लगभग 100 से 120 point का profit आसानी से मिल जाता है bank nifty के options में भी तो चाहें आप किसी भी तरफ trade करो यहां पर आपको अच्छा खासा profit definitely मिल जाता है और देखिए market क्या किया है यहां पर आपको market डराया है यहनी उपर जाने से पहले market ने क्या किया है कुछ लोगों को डराया और कुछ लोगों को market से बाहर निकाला है इसलिए market में आपको fear नहीं होना है आपको सबसे पहले well calculated और काफी confidence के साथ trading setup अपना तयार करना है जैसे कि यहां पर हमने किया था double bottom pattern के बैसिस पे हम अपना trading setup तयार किया था और वहीं पर हमें strong support level भी दिख रहा था जब यह strong support level हमें दिख रहा है तो वहाँ पर अगर उस support level को break करता है और मेरा SL hit होता है तो negative side की तरफ भी हमें momentum देखने हो भी लेगा फिर हम वहाँ से sell करके भी हम उस loss को recover कर सकते हैं हमारे पास recovery का chance है इसलिए हमें जल्दवाजी नहीं करना और जो लोग यहाँ पर जल्दवाजी करके market से exit हुए होंगे उनको यहाँ पर इस profit को miss कर दिया होंगे यह जो लंबा profit हमें मिला है 175 to 200 points का यह profit उनको नहीं मिल पाया होगा क्योंकि वो early market से exit हो गये अब यहाँ पर आने के बाद bides में थोड़ी से strength की कमी देखने को मिला है तो जो लोग यहाँ पर exit किया होंगे ठीक है नहीं तो इस level पर हमें definitely exit कर लेना चाहे 39,475 हो या फिर 39,500 हो तो यहाँ पर market से निकल जाएंगे आज का कम हमारा यहीं हो गया है क्योंकि market में जो momentum है वो थोड़ा सा difficult है अभी tweet करने के लिए तो हमें यहाँ पर अच्छा खासा profit मिल गया है तो आज के लिए इतना है बागे अगर कुछ ऐसा tweet setup आगे भी बनता है कुछ ऐसा pattern बनता है या फिर कुछ ऐसा हमें indicators के basis पे कुछ मिलता है तो आपके साथ share करेंगे तो उमीद करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को like करके हमें encourage किजे ताकि इस तरह के और भी वीडियो जह हम live market में आपके लिए लाते रहेंगे तो चैनल को subscribe जहूर कर लिजएगा और साथी साथ bell icon अभी तक नहीं दबाया तो फ्लीज bell icon को भी जहूर दबाते जएगा ताकि हम आगे जो भी वीडियो अपलोड करे उसका notification आप तक पहुंच जाए so that's all friends, मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहिन